Hello friends, good morning. मैं फिर आप लोग का अगली नेक्स्ट वीडियो डालने जा रहा हूँ और आप लोग देखें इसी तरह से फर्स्ट वीडियो मैंने बना दिया, सेकंड वीडियो आप लोग को फिर अगले नेक्स्ट टॉपिक की ओर। जैसे कि पिछले वीडियो में आप लोगों को मैंने बताया था समांगी विसमांगी विलयन में, जिसमें से समांगी विलयन को मैंने आप लोगों को डिफाइन कर दिया था, ठीक है। और आज मैं आप लोगों को विषमांगी विलयन बताता हूँ। विषमांगी विलयन होता क्या चीज़ है पहले समझ लीजिए, उसके बाद देखिए मैं ये आप लोगों को बता दूँ। सबसे पहले ध्यान रखें ये कंटेनर है, ठीक है, और इस कंटेनर में मैंने क्या किया, वाटर को ले लिया। क्या लिया? वाटर, जल को ले लिया, दैट्स ऑल। क्या लिया? वाटर, एच टू ओ, जल। और इसमें मैं किसी ऑयल को, इसमें तेल को क्या किया, इसमें मिश्रित कर दिया, मिला दिया। जब तक आप क्या करोगे, जब तक क्या करोगे, कोई एक मान लो ये डंडा है और ये डंडा डाल करके इसमें क्या करोगे, ठीक है, डंडा डालकर जब तक क्या करोगे, हिलाओगे ऐसे, ठीक है, तो ये क्या होगा, तेल वाटर के साथ में मिश्रित रहेगा। बट जब ही डंडा निकालोगे तो कुछ पल बाद फिर वाटर से क्या होगा, वाटर और पानी क्या होंगे, अलग अलग। That means कि वाटर के ऊपरी सतह में तेल फिर एकत्रित अलग हो जाएगा। तो ये एक विषमांगी मिश्रण का उदाहरण है। ये छोड़ो ना, ये क्या बात करना है यार, सबसे बड़ी बड़ी बात, वाटर ले लो, वाटर के साथ में तुम क्या करो, सबसे बेहतर चीज बालू को डाल दो। क्या करो, बालू को डाल दो, ठीक है। जब बालू को डालोगे तो जब तक मिट्टी बालू को इसमें घोलोगे तब तक तो वाटर के साथ घुलेगा, बट जब ही इसे छोड़ दोगे तो क्या होगा, फिर पानी में पानी ऊपर और उसमें क्या होगा, पेंदी में बालू मिट्टी बैठ जाएगा, ठीक है। ये भी एक विषमांगी विलयन का उदाहरण है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इसको डिफाइन कर देता हूं, विषमांगी विलयन को। विषमांगी विलयन, विलयन, ठीक है, इसको बोलते हैं हेट्रोजेनियस solution, हेट्रोजेनियस solution, ठीक है। डिफाइन लिख देता हूं, ठीक है। तो डायरेक्टली ये बात करें तो डेफिनेशन मैं देता हूं, कहता वैसे विलयन, वैसे विलयन जिसमें विलेय पदार्थ, जिसमें विलेय पदार्थ इसके संपूर्ण भाग में, इसके संपूर्ण संपूर्ण भाग में असमान रूप से, असमान रूप से से वितरित रहता है, कॉमा विसमांगी विलयन कहलाता है। जैसे एग्जाम्पल मैंने दिया, आप लोग दिखाई देता हूं यहाँ पे, देखिए वाटर यानी जल प्लस ऑयल यानी कि तेल, ये क्या है, मतलब कि मिश्रण है, मिश्रण कर दो। उसके बाद में जल को ले लो, जल प्लस बालू के मिश्रण कर लो, मिट्टी बालू का, ये क्या है, विसमांगी विलयन का उदाहरण है। अब अगले मैं क्लासिफिकेशन करता हूं और फिर बताता हूं ये विलय पदार्थ के प्रकृति के आधार पर ये क्या था, विलयन का प्रकार था। ठीक है, अगली नेक्स्ट टॉपिक फिर डाल चालू करता हूं और आप लोगों को बताता हूं कैसे विलायक के प्रकृति के आधार पर विलयन कितने प्रकार के होते हैं, ये भी मैं बताता हूं, बट ये लिखवाएंगे नहीं, केवल आपको बताता हूं, समझाता हूं, क्योंकि नाइन्थ क्लास की चीज़ें हैं। ठीक है, फिर भी मैं बताता हूं इसे। ठीक है, तो आप लोग इसे स्क्रीनशॉट ले लेंगे और अगली बताता हूं ये विलयन के प्रकार। फिर अगली बात करते हैं विलयन के प्रकार बताने जा रहा हूं, किसके आधार पे, विलायक के प्रकृति के आधार पे। ठीक है, तो विलायक के प्रकृति के आधार पे विलयन जो होता है ये भी देख लीजिए, किसके आधार पे, तो विलायक, विलायक के प्रकृति, प्रकृति के आधार पर विलयन के प्रकार, विलयन के प्रकार। तो मैं आप लोग को यहां दिखा दूं, ये दो प्रकार के होता है, एक जलीय विलयन होता है, जलीय विलयन होता है और दूसरा अजलीय विलयन होता है, अजलीय विलयन होता है। इसको बोलते हैं एक्वा solution, एक्वा solution, इसको बोलते हो नॉन एक्वा solution, Non aqueous solution. तो मैं डायरेक्टली बताता हूं, कहता है क्या चीज कि वैसे विलयन जिसमें विलायक के रूप में जल उपस्थित होता है उसको जलीय विलयन बोलते हो, और वैसे विलयन जिसमें विलायक के रूप में जल उपस्थित नहीं होता है उसको अजिल जलीय विलयन बोलते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग को मैं बताता हूँ, जैसे एलॉय मेटल की बात करें, जैसे मान लो कि जिंक को ले लेता हूँ प्लस, यानी कॉपर प्लस जिंक ले लो, ठीक है, जिंक और कॉपर के मिश्रण को ले लो, ठीक है, कॉपर प्लस क्या करो एसिन को ले लो, ये भी एक प्रकार का solution ही होता है, ठीक है, एक प्रकार का solution एलॉय मेटल होता है, ठीक है। लेकिन ये क्या होता है, अजलीय, क्या वाटर है, नहीं है यार। अब देखो यहाँ पे इसमें क्या होगा, और जैसे शरबत को लेते हो ना, शरबत को लेते हो तो शरबत इसमें क्या है, इसमें दो प्रकार के, इसमें क्या है, शरबत के साथ में क्या लेते हो, जल तो लेते हो, ठीक है, और उसके बाद में इधर क्या लेते हो बताओ, इधर क्या लोगे, चीनी लोगे, ठीक है। देखो इस solution में, इस विलयन में क्या है, जल है, तो इसको अब बोलोगे जलीय विलयन, ठीक है। इसमें जल नहीं है तो इसको क्या बोलेंगे, अजलीय विलयन। एक बार डेफिनेशन सुन सकते हैं कि वैसे विलयन जिसमें विलायक के रूप में जल उपस्थित रहता है जलीय विलयन कहलाता है, और ये कहलाएगा क्या चीज, जलीय विलयन कहलाएगा। और अजलीय विलयन में बोलोगे कि वैसे विलयन जिसमें विलायक के रूप में जल उपस्थित नहीं रहता है उसको अजलीय विलयन कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगला बात करते हैं, फिर विलयन के प्रकार के बारे में बात करता हूं। तो देखिए विलयन के प्रकार अब बताते हैं, ये चीज ये ट्वेल्व में आप लोग दी हुई है जो कि मैं बताना चाहता हूं। तो अगला ये आता है अवयवी कणों की संख्या के आधार पे। अवयवी कणों के संख्या के आधार पे विलयन जो होता है निम्नलिखित प्रकार के होता है। तो वो क्या होता, जैसे मैं बता दूं, द्विअंगी विलयन बाइनरी solution, त्रिअंगी विलयन टर्नरी solution, चतुर्थ अंगी विलयन जिसको बोलते हैं क्वाटरनरी solution. तो ये क्या होता, ये मैं आप लोगों को समझा दूं, देखिए ध्यान से क्या चीज है। चलिए देखिए, तो अब ये विलयन के जो प्रकार है, अगला बात करते हैं। तो ये जो कहलाता है कैसे, अवयवी, अवयवी कणों के, अवयवी कणों के प्रकृति, अवयवी कणों के प्रकृति, प्रकृति के आधार पर, आधार पर विलयन के प्रकार, विलयन के प्रकार विलयन के प्रकार। देखिए ये विलयन जो होता है निम्नलिखित प्रकार के होता है, ठीक है। पहला बात करें आप लोगों से तो द्विअंगी विलयन, द्विअंगी विलयन, इसको आप बोलते हो बाइनरी solution, बाइनरी solution. तो देखो डिफाइन करता हूं इसको। कहता है कि वैसे विलयन जिसमें केवल दो अवयवी कण उपस्थित होते हैं उसको बाइनरी solution कहते हैं। लेकिन बट ये चीज है कि एग्जाम्पल कहो कि बस ये डेफिनेशन देने से नहीं काम चलने वाली, तो मैं यहाँ एग्जाम्पल दिखाता हूँ, देखो कैसे एग्जाम्पल समझाता हूँ, ठीक है। तो ये रहा एक कंटेनर तुम्हारा, ले लो जग और लेकर बना लो शरबत, ठीक है। इधर से डाल ले वाटर, जल को ले लो और इधर से मिला लो चीनी, चीनी मिला लो, ठीक है। मिट्टी बन गई शरबत। कितने कंपोनेंट्स हुए? एक यहां जल, एक ये क्या हुआ चीनी, कितने, दोनों मिलाकर कितने कंपोनेंट्स? दो कंपोनेंट्स। इसलिए इस solution को हम क्या बोलेंगे? बाइनरी solution, ठीक है। डेफिनेशन देता हूं, कहता है कि वैसे विलयन, वैसे विलयन, विलयन जिसमें, जिसमें केवल, केवल दो अवयवी कण या दो अवयव, दो अवयव उपस्थित, उपस्थित रहते हैं, कॉमा द्विअंगी विलयन कहलाता है, द्विअंगी विलयन कहलाता है। अब कहो क्या इतने एग्जाम्पल से काम चलेगा? नहीं यार, देता हूं एग्जाम्पल, देखो कोई बड़ी चीज नहीं है। जल ले लो प्लस चीनी ले लो, एक एग्जाम्पल यहां मिली। अगला लिखो ना, जल में क्या होते हैं, जल में घुलित ऑक्सीजन की बात कर लेता हूं, जल में घुलित, घुलित O2 gas की बात करता हूं, ये भी तुम्हारा द्विअंगी विलयन हो गया। या ये भी मैं बता दूं कि ऑक्सीजन के साथ में हीलियम का मिश्रण जो कृत्रिम सांस के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, एडीसी। कितना एग्जाम्पल दूं, बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। ये था क्या चीज, द्विअंगी विलयन। एक बार फिर से समझ सकते हो इसको, क्या चीज द्विअंगी विलयन किसको बोलते हो, बाइनरी solution किसको बोलोगे? बस डायरेक्टली बोल सकते हो कि वैसे विलयन जिसमें केवल दो अवयवी कण उपस्थित रहते हैं या दो अवयव उपस्थित रहते हैं, क्या कहलाते हैं, द्विअंगी विलयन कहलाते हैं। जैसे मैंने सबसे साधारण एग्जाम्पल आप लोग को दिया कि आप शरबत को तैयार कर लो, तो शरबत को तैयार करने के लिए एक कंपोनेंट वाटर लोगे और दूसरी कंपोनेंट क्या लोगे, चीनी लोगे, ठीक है। तो ये क्या कहलाएंगे, बाइनरी solution. अगली नेक्स्ट देखो टर्नरी solution की बात करता हूँ, और टर्नरी का मतलब होता है त्रिअंगी विलयन। तो त्रिअंगी विलयन क्या होता है ये भी देख लो। देखिए त्रिअंगी विलयन, टर्नरी, टर्नरी solution, डेफिनेशन ही लिख देता हूं। कहता है वैसे विलयन, वैसे विलयन जिसमें, जिसमें तीन अवयव उपस्थित, उपस्थित रहते हैं, कॉमा त्रिअंगी, त्रिअंगी विलयन कहलाता है, विलयन कहलाता है। जैसे एग्जाम्पल देता हूं, आप लोग भली भांति जानते हो, एक कंटेनर को ले लो, ठीक है। मान लो ना एक बात मैं बताता हूं कि आप लोगों ने ऐसा सुना होगा, डॉक्टर भी बोलता है, क्या बोलता है, जब दस्त होने लगता है, लेटरिन होने लगता है, तो डॉक्टर क्या बोलता है कि चलो नींबू पानी और नमक के मिश्रण बना लो और उसको पियो, ठीक है, ऊर्जा मिलेगी, उससे रिलैक्स मिलेगी। तो वही मैं भी बात, बात बता देता हूँ, ठीक है, जरा ध्यान में रखना, ठीक है। देखो मैंने इधर से क्या लिया, जल को लिया, ठीक है, इधर से क्या लिया, चीनी को लिया, और इधर देखो मैंने क्या किया, इधर से थोड़ी मात्रा में मैंने क्या किया, नमक मिला दिया। ओके, कितने कंपोनेंट ये तीनों जब मिलाए तो ये क्या बनी, ये तुम्हारा जो तैयार हुआ एक प्रकार का विलयन बन गया। ओके, और ये विलयन जो बना बंधु, ये क्या चीज है, कितने कंपोनेंट से बना हुआ जरा बता, तीन कंपोनेंट से। तो ये क्या कहोगे, त्रिअंगी विलयन कहोगे, ठीक है। तो एग्जाम्पल में दे सकते हो क्या चीज, जल प्लस चीनी, क्या चीज, प्लस नमक। ओके, ये जो तीनों का मिश्रण जो कहलाएगा ये त्रिअंगी विलयन का उदाहरण है। क्लियर हुआ? आगे चले, चलो टर्नरी solution के बाद, अब टर्नरी solution खत्म हुई, अब चलता हूं आप लोग के पास, यहाँ बताता हूं, ये आप लोग फिर से एक बार सुन सकते हैं क्या चीज़ मैंने बोला, बहुत आसान तरीके से इसको याद कर सकते हो। जब दो रही तो बाइनरी, जब तीन कंपोनेंट रही तो टर्नरी, जब चार कंपोनेंट रहेगा तो क्या बोलोगे, चतुर्थांगी विलयन बोलोगे, यानी क्या चीज़, क्वाटरनरी solution बोलोगे। ठीक है, तो बस क्या करना है, कुछ करना नहीं यार, जहां देख वही डिफिनेशन मैं कर रहा हूँ, कुछ नहीं कर रहा हूँ, इसको मैं हटाता हूँ। ठीक है, और इसको तीन के जगह पर मैं लिख देता हूँ चार, यहाँ तीन है तो इसको क्या लिख दे, छोटी सी बातें करनी, बस लिख दिया चार। ठीक है, क्या लिख दिया, चार। तो चार लिखते ही क्या हो गया, ये चतुर्थ अंगी हो गया। ठीक है, यहां भी मैंने लिख दिया चार। ठीक है, तो यहां भी कर लो त्रिअंगी नहीं, चतुर्थ अंगी विलयन कर लो, तो यहां भी लिख लो चार बंधु। क्लियर हुई? कितनी आसान तरीका से इसको डेफिनेशन को दे दिया। तो इसमें मान लो कि कोई एक सब्सटेंस चीनी मिलाया, नमक मिलाया, पानी मिलाया, और इसमें मान लो ना कि थोड़ी मात्रा में इसमें ग्लूकोज डाल दो, कोई दिक्कत नहीं है, डाल दो ग्लूकोज थोड़ी मात्रा में, ठीक है ना, यानी सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स को मिला दो, ठीक है, तो क्या बन गई, ये चतुर्थ अंगी solution बन गया। तो मैं साधारण से डेफिनेशन मैंने बताया क्या चीज़, कि वैसे विलयन जिसमें चार अवयव उपस्थित रहते हैं चतुर्थ अंगी विलयन कहलाता है। जैसे एग्जाम्पल आप लोगों ने ये सब किया और थोड़ी मात्रा में आप लोगों ने क्या किया, यानी जल लिया, चीनी मिलाया, थोड़ी मात्रा में नमक मिलाया, उसके बाद मन में आया क्या, ग्लूकोज को डाल दिया, तो बन गया क्या, एक solution. और ये कैसा solution, कितनी कंपोनेंट से बना हुआ है, चार कंपोनेंट से, तो इसलिए उसको क्या बोलोगे, क्या बोलोगे बताओ भाई, तो इसको बोलेंगे, बोलेंगे हम लोग क्या चीज़, चतुर्थ अंगी विलयन। थोड़ा सा आप लोग इसका मीनिंग भी देख लें, अपना देख लें, ठीक है। Quaternary, quaternary solution, quaternary solution, clear. ये आप लोग की रही, ये सारी चीज़ें मैं बता दूं आप लोगों को। विलयन का क्लासिफिकेशन की बात किया, अब एक और मैं बताने जाऊंगा आप लोगों को, एक और, तो ये नेक्स्ट वीडियो पर बात करता हूं आप लोग के। इस वीडियो को मैं यहीं पे कंप्लीट करता हूं, लेकिन मेरे प्रिय बंधु मैं आप लोग से बार बार रिक्वेस्ट करूंगा, ये बात, ये मेरे ऑर्डर समझो या रिक्वेस्ट समझो, मैं आप लोग को ये कहूंगा कि कॉपी पेन लेकर ही इस वीडियो को देखना और लिख करके इसे याद करते जाना। जिस दिन चैप्टर खत्म हो गए उस पर तुम्हारा अधिकार, क्योंकि तुम कंप्लीट कर लोगे। धन्यवाद।